बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to quick review. और quick review geography और जनरल साइंस सीरीज़ के अंदर जो है आपका वेलकम। आज हमारा जो Geography और जनरल साइंस का टॉपिक है वो टॉपिक सेवन है और इसमें हम बात करेंगे Weather की, यानी हम Weather से मुताल्लिक जितना कुछ भी है वो जानने की कोशिश करेंगे या वो factors देखेंगे जो कि Weather बनाते हैं और जिनकी वजह से Weather जो है वो चेंज होता है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। अच्छा, इसमें हम देखेंगे क्या कि सबसे पहले तो हम देखेंगे कि weather factors क्या हैं, कि वो कौन सी चीज़ें हैं जो कि मौसम के ऊपर असरअंदाज होती हैं या मौसम बनाती हैं। ठीक है, उसके बाद हम देखेंगे जो Clouds हैं वो कैसे बनते हैं और फिर जो है वो क्लासिफिकेशन देखेंगे Clouds की और देखेंगे जो Precipitation है उसकी कितनी जो है वो इकसाम है। तो इनको हम डिस्कस करते चले जाएंगे। तो लेट्स स्टार्ट। अब सबसे पहली चीज़ क्या है जी, weather factors, कि वो क्या चीज़ें हैं जो कि मौसम के ऊपर जो है वो असरअंदाज होती हैं, कि वो क्या चीज़ें हैं ऐसी। अब उसमें जो weather factors हैं, सबसे पहली चीज़ क्या है कि हम ये समझें, सबसे पहले तो ये देखते हैं कि Weather क्या है जी, ताकि हमें समझने में आसानी हो। अब देखिए, एक साइड पे Weather है, दूसरी साइड पे हम बात करेंगे आगे जब तो क्लाइमेट की बात करेंगे। तो ये दो टर्म्स हैं कि एक Weather और दूसरा क्लाइमेट। अब Weather हम कहते हैं नॉर्मली मौसम को और क्लाइमेट कहते हैं आबो हवा को। ठीक है, अब आबो हवा नॉर्मली हम जो लेते हैं वो यूं ले लेते हैं कि भाई समटाइम हम क्लाइमेट भी कह देते हैं और मौसम भी कह देते हैं, लेकिन Geography के अंदर ऐसा हरगिज़ नहीं, बल्कि जो Weather है वो कुछ और डेफिनेशन रखता है और जो क्लाइमेट है वो कुछ और। तो सिंपली हम Weather को क्या कहेंगे कि यानी मौसम क्या चीज़ है कि एक जो एरिया है, एक इलाका जो है, जिसको हम एक रीजन भी कह सकते हैं, एक इलाके के अंदर जो हवा है उसका प्रेशर, ठीक है, हवा का जो प्रेशर है वो क्या होगा, वहाँ का जो टेम्परेचर है वो क्या होगा, और वहाँ का जो हवा का जो रुख है वो किस साइड से आ रही है, ठंडी साइड से आ रही है या गर्म साइड से आ रही है, हवा का जो रुख है और हवा की जो ह्यूमिडिटी है उसके अंदर जो नमी है, ये सारे factors मिल के जो मौजूदा कंडीशन होगी, ठीक है, जो प्रेजेंट उसकी कंडीशन होगी, उस प्रेजेंट कंडीशन को हम कहेंगे कि ये Weather है। ठीक है, यानी एक एरिया जो है उस एरिया के अंदर हवा कैसी है, हवा किस साइड से आ रही है, उसका टेम्परेचर क्या है, उसकी ह्यूमिडिटी क्या है, ये चीज़ें मेजर करेंगी कि एक्चुअली में क्या है, वहाँ का मौसम कैसा है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे कि अगर आज बात करते हैं आपके, आज अगर बात करते हैं जी कराची का जो मौसम है वो कैसा है, तो पता चलेगा कि वहाँ पर ये सारी चीज़ें देखी जाएंगी कि वहाँ की एयर क्या है, टेम्परेचर क्या है, हवा कैसी है, ह्यूमिडिटी कितनी है, तो फिर ये तय होगा कि कराची का टेम्परेचर आज गर्म है, वहाँ पर थर्टी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड इस टाइम पे है, लेट सपोज। ठीक है, बिल्कुल इसी तरह से ये सारे फैक्टर जब एक लॉन्ग टर्म के लिए देखे जाएंगे, यानी एटलीस्ट जो है वो थर्टी टू थर्टी फाइव ईयर्स, तीस से पैंतीस साल तक किसी भी इलाके को जब ऑब्जर्व किया जाएगा तो उसको हम कहेंगे क्लाइमेट। ठीक है, अब जब प्रेजेंट कंडीशन है उसको हमने कह दिया मौसम इन्हीं चीज़ों की, लेकिन जब इन्हीं सबको हम एक थर्टी थर्टी फाइव ईयर्स तक जज करते रहेंगे कि वहाँ मौसम ठंडा होता है, गर्म होता है, किस तरह का होता है, तो फिर हम ये अंदाज़ा करेंगे कि उसका क्लाइमेट क्या है, आबो हवा कैसी है। जैसे हम ये कहते हैं कि जो मरी है उसकी आबो हवा जी वहाँ ठंडी रहती है, क्यों? कि वहाँ ऑब्जर्व हुआ तो आइडिया ये हुआ कि वहाँ पर जो है ज़्यादातर उसका जो क्लाइमेट है वो ठंडा ही होता है। ठीक है, तो ये जो क्लाइमेट और Weather का डिफरेंस है। अब आगे बढ़ते हैं।
अब जैसे मैंने कहा कि इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो एयर टेम्परेचर होती है weather factors के अंदर, कि एयर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके साथ साथ विंड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये सारी चीज़ें जो है ये बनाती क्या हैं, टेम्परेचर के फैक्टर्स को डेवलप करती हैं या वेदर जो है वो बनाती हैं। अब एयर टेम्परेचर जो है अब वो डिपेंड करता है किसके ऊपर कि हवा कहाँ से आ रही है। अब कहाँ से मुराद ये है कि आ तो ज़मीन से ही रही है ऑब्वियसली, लेकिन अगर वो गर्म साइड से आ रही होगी किसी गर्म इलाके से, तो इसका मतलब ये है कि वो मौसम को आके गर्म कर देगी, पहली बात। अगर वो किसी ठंडे इलाके से आ रही है तो मौसम को आके ठंडा कर देगी। जैसे कहा जाता है गर्म हवाएं दाखिल हो गई पाकिस्तान में या ठंडी हवाएं आ रही हैं, इसका मतलब वो ठंडा कर देंगी या गर्म कर देंगी। दूसरा है विंड। अब विंड क्या चीज़ है, देखिए एयर जो है जब एक ख़ास डायरेक्शन में चलेगी तो उसी को ही विंड कहेंगे। अब विंड में आगे जो फैक्टर्स हैं वो आगे हम डिस्कस करेंगे। जैसे विंड के अंदर जो है इसका विंड का प्रेशर होगा, ठीक है। नॉर्मली विंड क्या होता है कि लास्ट में बात कर चुका हूं कि जो हाई प्रेशर है वहां से लो प्रेशर की तरफ जो है वो विंड चलती है, यानी जहां पे भी जो है वो ज़्यादा प्रेशर होगा विंड का तो वहां से जहां पे कम प्रेशर होगा उस साइड पर जो है वो विंड चलना स्टार्ट हो जाएगी। तो इसका मतलब वो जो विंड की डायरेक्शन है वो भी तय करेगी। इसके अलावा ह्यूमिडिटी जो है वो तय करेगी, यानी हवा में जो नमी है वो बताएगी कि भाई मौसम जो है वो कैसा है। अब नमी को थोड़ा सा डिस्कस करते हैं या ह्यूमिडिटी क्या चीज़ है। अब देखिए नमी क्या है नॉर्मली कि अब जो आबी बुखारात हैं, आबी बुखारात कह लें या आप नॉर्मली जो है इसे वेट वाटर वेपर हम कहते हैं, तो वाटर वेपर जो हैं जब वो ऊपर बनते हैं गर्मी की वजह से, यानी सनलाइट की वजह से क्या हो रहा है कि जो वाटर बॉडीज़ है वहां से आबी बुखारात बन के ऊपर जा रहे हैं वाटर वेपर, तो वाटर वेपर तो गैस है, अब वो ऊपर जा रही है तो अब वो ऊपर कहाँ जा रही है, ये पानी ऊपर कहाँ जा रहा है, क्वेश्चन ये है, ठीक है। तो ये ऊपर कहाँ जाएगा एक्चुअली में, ये ऊपर जो हमारे पास हवा है, जो हवा के मॉलिक्यूल्स हैं उसमें जाके शामिल हो जाएगा, ठीक है। यानी एक साइड पे वाटर वेपर होगा और दूसरी साइड पे जो है वो मॉलिक्यूल्स होंगे एयर के, तो वो जो उसमें साथ में शामिल होगा तो वो साथ में शामिल हो जाएंगे। तो क्या होगा, वो मिलके हवा ही बना देंगे, लेकिन वो हवा के अंदर ही नमी होगी। तो वो जो हवा के अंदर नमी है, क्या वो जो आबी बुखारात ने बनाई हवा के अंदर नमी जो कि एवेपोरेशन के थ्रू गई, जो एवेपोरेट होके गई, तो उसी को हमने कहा ह्यूमिडिटी। जैसे कि हम ये सुनते हैं कि भाई जो है आज जो है वो हवा में नमी का तनासुब जो है वो थर्टी परसेंट है। इसका मतलब ये है कि एक तो हवा है और दूसरा उसके अंदर जो मॉलिक्यूल्स मौजूद हैं, ठीक है, उसकी जो परसेंटेज है जो वाटर वेपर की है वो थर्टी परसेंट है, तो उसका मतलब वो थर्टी परसेंट उसकी ह्यूमिडिटी है। अब ह्यूमिडिटी का असर होता है गर्म और सर्द के ऊपर। गर्म और सर्द के ऊपर कैसे होगा कि अगर एक साइड पे एक इलाका है जहां पे गर्मी ज़्यादा है या गर्म हवा है तो वहां पे क्या होगा, नमी भी ज़्यादा होगी। अब क्वेश्चन ये है कि नमी ज़्यादा क्यों होगी? इसलिए होगी क्योंकि गर्म हवा हल्की होती है, उसके मॉलिक्यूल्स दूर दूर होते हैं और वो तेज़ी से जो है वो ऊपर की तरफ बढ़ेगी, तो उसको टाइम नहीं मिलेगा कि वो आपस में जो है वो कंडेंस हो सके। दूसरा, हवा ऑलरेडी गर्म है, तो जब ऑलरेडी गर्म है तो उसने पहले से ही जो है वो इतना ज़्यादा सोक किया हुआ है कि अब उसको ज़्यादा ज़रूरत नहीं है मज़ीद पानी को सोक करने के अपने अंदर, इसलिए जो है वो नमी उसमें ज़्यादा होगी गर्म के अंदर, तो वो वहाँ पे यानी ह्यूमिडिटी जो गर्म वेदर है उसके अंदर ज़्यादा होगी। जैसे आपने देखा होगा कराची, मुंबई वगैरह में ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है। इसी तरह से अगर ठंडी हवा होगी तो ठंडी हवा में क्या होगा कि जो ह्यूमिडिटी है वो कम होगी, क्योंकि ठंडी हवा के जो मॉलिक्यूल्स है, ठंडी हवा भारी होती है, उसके मॉलिक्यूल्स पास पास होते हैं, तो जब पास पास होंगे तो पास पास होने की वजह से वो कंडेंस हो जाते हैं, ठीक है। इस वजह से जो है ठंडी हवा में जो है वो नमी जो है वो कम होती है। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं relative humidity की। अब relative humidity भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है weather factors में, ठीक है। अब relative humidity क्या है? relative humidity ये है कि एक जो एरिया है, लेट सपोज ये एक एरिया है, अब इस एरिया के अंदर जो हवा मौजूद है उस हवा में लेट सपोज यहाँ पे टेम्परेचर है 30 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है जी, 30 डिग्री सेंटीग्रेड की हवा का ये जो एरिया है इसमें इस टाइम पे जो ह्यूमिडिटी है वो है 20%, तो इसमें हो कितनी सकती है? अब क्योंकि 30% टेम्परेचर में हम ये पहले मालूम कर चुके हैं कि भाई वहां पे हो सकती है 50%, लेट सपोज कि वहां 50% हो सकती है, इसका मतलब है 20%, तो 30% मजीद इसकी गुंजाइश अभी है कि यहाँ पे सेचुरेशन के लेवल को पहुंचने के लिए कि 20% तो मौजूद है ह्यूमिडिटी, लेकिन 30% मजीद इस टेम्परेचर के अंदर गुंजाइश है। इस टेम्परेचर को याद रखिएगा कि टेम्परेचर के अंदर गुंजाइश है, तो इसका मतलब ये जो गुंजाइश है और ये जो अभी मौजूद है इसका जो हम निकालेंगे तनासुब या इसकी जो परसेंटेज निकालेंगे तो उसी को relative humidity कहा जाएगा, ठीक है। यानी कि वाटर वेपर जो है वो हवा में कितने हैं, ठीक है, कंपेयर किसके, कंपेयर टू इसके कि वो कितने होल्ड कर सकता है एट that temperature, कि उस खास टेम्परेचर के ऊपर वो 30 है, 20 है, 25 है, उस खास टेम्परेचर के ऊपर जो है वो होल्ड कितने कर सकता है और प्रेजेंट कितने हैं, इसका जो तनासुब है, इसकी जो परसेंटेज है, that is called the relative humidity, ठीक हो गया। अब relative humidity के बाद आगे आता है हमारे पास ड्यू पॉइंट। ड्यू पॉइंट क्या है कि जब ये जो ड्रॉप्स हैं छोटे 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 छोटे, ठीक है, अब ये जो वाटर वेपर एक्चुअली में, ठीक है, या ह्यूमिडिटी है, ये जब आपस में आके जो है वो मिलेंगे और आके डस्ट या सॉल्ट जो एयर में मौजूद है, जो लास्ट में हम बात कर चुके हैं, तो उसके साथ आके चिपकना स्टार्ट हो जाएंगे। तो जब वो चिपकेंगे तो थोड़ा सा ड्रॉप बड़ा होगा, ड्रॉप तो खैर बनेगा ही अभी नहीं, लेकिन वो हल्के हल्के टाइनी पार्टिकल्स जो हैं वो जब आपस में जुड़ते जाएंगे तो वो जुड़ के जो है वो, वो जो पॉइंट आएगा उसको हम कहेंगे ड्यू पॉइंट। ड्यू का मतलब है कतरा बनाना, ठीक है, जब जिस टाइम पे पानी कतरा बनाने के काबिल हो जाए तो उसी को हम कह रहे हैं ड्यू पॉइंट है ये, ठीक हो गया। कि वो छोटे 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 जो गैस के मॉलिक्यूल्स हैं वो आपस में आके एक जगह जमा हो रहे हैं डस्ट या, अ, सॉल्ट के पार्टिकल्स के साथ, और वहां पे आके क्या हो रहा है कि वो कतरा बनाने के काबिल हो रहे हैं, तो उसको हम कह रहे हैं ड्यू या ड्यू ड्रॉप्स हम कहते हैं। नॉर्मली आपने देखा होगा दरख्तों के ऊपर जब आप सुबह जागें तो वहां पे वो शबनम के कतरे पड़े होते हैं, तो वो ड्यू ड्रॉप्स हैं, तो वो ड्यू है, ठीक हो गया। अब ये बेसिक factors आप समझ गए कि यहाँ पे जो है वेदर के अंदर जो है वो कौन कौन से factors जो हैं वो इन्वॉल्व होते हैं।
अब यहाँ इस पिक्चर के अंदर भी आप देख लिए कि यहाँ पे टेम्परेचर है, एयर टेम्परेचर, ठीक है, और इसमें बताया जा रहा है कि यहाँ पे मेजर किया जा रहा है किस तरह से यहाँ पे कोल्ड है, क्योंकि यहाँ पे पोल्स हैं और यहाँ पे हॉट है। तो यहाँ पे जो हॉट लास्ट में बात कर चुका हूँ कि हॉट है तो यहाँ पे हवा जो है वो क्या होगी, वो गर्म होगी तो वो ऊपर को उठेगी और वो हल्की होगी। और यहाँ पे जो कोल्ड एरियाज है यहाँ पे हवा भारी होगी, तो यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ पे मॉलिक्यूल्स पास पास होंगे, तो जो पोलर रीजन्स हैं वहाँ पे ह्यूमिडिटी कम होगी as compare to the equator zones या फिर ट्रॉपिकल जोन्स, कि ट्रॉपिकल जोन में टेम्परेचर ज़्यादा है वहाँ पे ह्यूमिडिटी ज़्यादा होगी और यहाँ पे कम होगी, ठीक है। और जो विंड की जो एक ख़ास डायरेक्शन में एयर जो चलेगी तो उसको कहा जाएगा विंड, और वो अगर गर्म है तो गर्म हवा लेके आएगी, ठंडी है तो ठंडी हवा लेके आएगी अपने साथ। इसी तरह से सर्दियों में आपने देखा होगा कि बहुत ही जो है वो ज़मीन के पास आपको जो है वो धुंध दिखाई देती है, फोग दिखाई देती है। वो इसलिए होती है क्योंकि वहाँ पर उसी टाइम पर ठंड ज़्यादा होती है और मॉलिक्यूल्स जो है बहुत ज़्यादा आपस में कंडेंस किए हुए होते हैं, तो वो क्या हो जाते हैं, वहीं पर कंडेंसेशन हो जाती है, यानी वहीं पर वो जमना स्टार्ट हो जाते हैं, तो जिससे वो क्या होता है जी, वो क्लाउड डेवलप हो जाता है, वो हमें Clouds दिख, दिखना शुरू हो जाते हैं। या आप कहीं ऊंचे हाई अल्टीट्यूड पे जाएं, जैसे मरी या इस तरह के ऊंचे अल्टीट्यूड्स के ऊपर जाएंगे तो वहाँ पे आपको दिखाई देगा कि वो जो हवा चल रही होगी एक्चुअली वो हवा में बादल आपको दिखाई दे रहे होंगे, क्योंकि वो ठंडा वहाँ पे टेम्परेचर है तो वो कंडेंस होकर वहाँ पे उन्होंने बादल बना दिए हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब बात करते हैं जी Clouds की, कि जो Clouds हैं वो कैसे बनते हैं, बादल कैसे बनते हैं और ये कितनी तरह के होते हैं, ठीक है। तो अब देखिए सबसे पहली बात करते हैं अगर बादल कैसे बनते हैं, तो सिंपली बादल कैसे बनेंगे कि ये जो लेट सपोज अगर ये एक समंदर है या एक वाटर बॉडी है, तो वाटर बॉडी से क्या होगा कि जब सनलाइट यहाँ से पड़ेगी, ठीक है, सूरज की रोशनी है, तो वो हीट देगी। जब वो हीट देगी तो क्या होगा कि यहाँ से क्या होगा कि जो वाटर वेपर है वो ऊपर की तरफ उठेगा, कि पानी गर्म होगा, आबी बुखारात बनेगा। अब आबी बुखारात बन के ऊपर की तरफ उठेगा, तो जब वो ऊपर की तरफ उठेगा और जब उसे ठंडी हवा मिलेगी या वो किसी ऐसे जोन में चला जाएगा जहां पे उसे ठंड मिलेगी। लेट सपोज अगर यहां पे ये ऊपर को उठ रहे हैं और हवा इस साइड से चल रही है, हवा अगर थोड़ा सा उसका प्रेशर ज्यादा है तो वो ये जो वाटर वेपर है अपने साथ लेके चलेगी, यानी आबी बुखारात को किसी पहाड़ के ऊपर लेके जा सकती है, किसी ठंडे रीजन के ऊपर लेके जा सकती है और वहां पे जाके वो कंडेंस होना स्टार्ट हो जाएंगे। जब वो कंडेंस होंगे तो वो कंडेंसेशन जो है उनको हम कहेंगे बादल, ठीक हो गया। इसी तरह से समटाइम ऐसा होगा कि यहाँ पे ही ऊपर जो है उठेंगे और यहाँ पे ही ऊपर उठ के जो है ये बादल बना देंगे, हल्के हल्के बादल आपको जो है वो देखने को मिल जाएंगे कि वहां पे हल्के हल्के बादल मौजूद हैं। तो ये जो है इस तरह से जब कंडेंसेशन होगी उन्हीं आबी बुखारात की कि वो इतने ज्यादा टाइनी पार्टिकल्स आपस में जुड़ना स्टार्ट हो जाएंगे, डस्ट, ठीक है जी, और सॉल्ट जो है जो हवा में हर टाइम मौजूद है एटमॉस्फेयर के अंदर, तो उसके साथ जब वो जुड़ना स्टार्ट हो जाएंगे छोटे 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 पार्टिकल्स करके, तो वो क्या होगा, कंडेंसेशन होगी, वही कंडेंसेशन जो है वो बादल बना रहे हैं। अब वो फिर आगे बादल्स की क्लासिफिकेशन है, ठीक है, यानी Clouds की क्लासिफिकेशन है कि वो इस पे डिपेंड करता है कि कौन से बादल हैं और क्या जो है वो बारिश बरसाएंगे या बारिश नहीं बरसाएंगे, वो डिपेंड करता है उनकी हाइट के ऊपर, ठीक है, उनकी शेप के ऊपर, और वो ये कि उनके अंदर कितना ज़्यादा पानी जो है वो मौजूद है, यानी वो कितना ज़्यादा जो है उनके अंदर नमी है कि वो बारिश बरसा सकते हैं कि नहीं।
अब उसमें अगर हम बात करें शेप और हाइट की तो हमारे पास नॉर्मली तीन तरह की जो है वो क्लासिफिकेशंस आती हैं। तो उसमें हमारे पास जो फर्स्ट पे आएगा जी वो है हमारे पास जी कैमुलस Clouds, ठीक है, ये है कैमुलस Clouds जो आपको देखने को मिल रहे हैं कि ये जो है ये बड़ी बड़ी आपको आसमान के ऊपर देखेंगे तो आपको चट्टानें दिखाई देंगी यार बहुत बड़े बड़े पहाड़ चट्टानों टाइप के हैं, ठीक है, और इस तरह से आपको देखने को मिलेंगे बिखरे हुए। इसी तरह से आप इसके आगे फिर एक सब काइंड आ जाएगी और दो भी आ सकती हैं, तीन भी आ सकती हैं, वो डिपेंड करता है हाइट के ऊपर कि हाइट कितनी है, जितनी हाइट होगी उसी हिसाब से जो है फिर वो उनके आगे क्लासिफिकेशन होगी, लेकिन बेसिक तीन ही है। एक कैमुलस होगा, दूसरे नंबर पे स्ट्रेटस होगा, स्ट्रेटस Clouds होंगे जो कि आपको इस तरह से जो है वो तह की शक्ल में नजर आएंगे, यानी ये लेयर्स होंगी। लेयर्स की शक्ल में जब आप आसमान पे देखेंगे आपको बादल दिखाई दे रहे हैं तो आप कह सकते हैं कि ये स्ट्रेटस Clouds हैं, ठीक है, और ये जो है इनकी हाइट जो है वो कम होगी। इसी तरह से हमारे पास थर्ड आते हैं सिरस Clouds, ये बहुत ज़्यादा ऊंचाई पे होते हैं, ठीक है, और ये हाइट पे होते हैं, लेकिन ये इस तरह से छोटी छोटी टुकड़ियों की शक्ल में या रुई के गालों की शक्ल में आपको या लाइंस की शक्ल में इस तरह से या क्रिस्टल्स की शक्ल में आपको देखने को मिलेंगे इस तरह से। अब अगर बात करें कि बारिश कौन से बरसाते हैं इनमें, तो इनमें ये जो पहले दो Clouds हैं, ठीक है, यानी कि स्ट्रेटस भी बारिश बरसाते हैं, डिपेंड करता है इसके ऊपर कि वो किस तरह का टेम्परेचर अपने साथ लेके आ रहे हैं। इसी तरह से कैमुलस Clouds जो हैं ये भी जो है वो बारिश बरसाते हैं। अब यहाँ पे अगर इस पिक्चर के अंदर देखिए तो यहाँ पे आपको लेवल्स में समझ आएगा कि किस तरह से हो रहा है कि सबसे पहले अगर लो लेवल की बात करें कि जीरो से लेके 200 मीटर तक की जो हाइट है इसमें जो Clouds बन रहे हैं उसमें हमारे पास सबसे पहले स्ट्रेटस आ रहा है, ठीक है, और दूसरे नंबर पे हमारे पास जो है वो कैमुलस आ रहा है। अब स्ट्रेटस जैसे मैंने कहा कि वो तो लेयर्स की शक्ल में होंगे, वो समटाइम बारिश बरसाएंगे और समटाइम गुजर जाएंगे, लेकिन बहुत ज्यादा वो आसमान को कवर करेंगे। उसके बाद जो कैमुलस हैं ये जैसे काले बादल आप अक्सर सुनते हैं कि काले बादल आए हैं और समटाइम्स एसोसिएट किया जाता है कि भाई ये जो काले बादल हैं ये एक्चुअली में बारिश बरसाते हैं, तो ऐसा ही है कि जो काले बा-, बादल हैं इनके अंदर जो है वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में जो है वाटर वेपर होता है, तो कंडेंसेशन बहुत अच्छी होती है, इसलिए ये बारिश बरसाते हैं, इनकी हाइट जो है वो ज़्यादा होती है, लेकिन ये भी लो लेवल पे हैं। फिर मिडिल लेवल आएगा 200 से लेके 600 तक, ठीक है। अब ये इन्हीं की काइंड्स आएंगी, नॉर्मली इन्हीं की जो है वो काइंड्स मिलेंगी तो बनेगी। ऑस्ट्रोस्ट्रेटस होगा हमारे पास और ऑस्ट्रोकैमुलस होगा जो कि आपको छोटे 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 डॉट्स में या हल्की हल्की लाइंस की शक्ल में दिखाई देंगे। फिर हाई लेवल होगा जो कि 600 से अबव होगा। अब ये जो 600 से अबव है तो यहाँ पे हमें सिरस मिलेंगी और सिरस की ही काइंड्स मिलेंगी, ठीक है। तो ये जो सिरस हैं ये नॉर्मली बारिश नहीं बरसाते, तो सबसे ज़्यादा जो बारिश बरसाते हैं वो है हमारे पास निम्बस, ठीक है। अब ये जो निम्बस हैं ये सबसे ज़्यादा जो है वो बारिश बरसाने वाले Clouds माने जाते हैं। निम्बस का मतलब ही जो है वो माना जाता है कि भाई वो डार्क जो है बादल होते हैं उनको कहा जाता है। गो के कैमुलस भी जो है वो कुछ इसी तरह के ही देखने को मिलेंगे, लेकिन जो निम्बस हैं वो भी कुछ इसी तरह से ही देखने को मिलेंगे, लेकिन वो बहुत ज़्यादा एरिया जो है उन्होंने कवर किया हुआ होगा आसमान के ऊपर, बहुत दूर तक आपको दिखाई देंगे। गो के उनका जो लेवल है वो लो पे ही आएगा, लेकिन वो जो है वो बारिश बरसाएंगे। तो नॉर्मली इसको काउंट किया जाता है, या फिर समटाइम आप स्टडी करेंगे तो वो कैमुलस को भी कहा जाता है। तो ये जो है वो डिफरेंट है, क्योंकि अब जाहिर बात है Geography है तो अब बादलों में भी इतना ज़्यादा जो है वो क्लासिफिकेशंस आई हुई हैं, तो इसलिए सबसे ज़्यादा निम्बस को माना जाता है। उसके बाद जो है कैमुलस को, माना जाता है या फिर स्टेटस को माना जाता है कि भाई ये जो है वो बारिश बरसाते हैं। तो ये हमारे पास जो Clouds हैं उनकी बेसिक क्लासिफिकेशन है। बेसिकली तीन है, या आप तीन के बजाय चार कह लें, के साथ में नंबर्स भी ऐड कर लें, लेकिन फिर आगे उनकी सब काइंड्स हमारे पास आएंगी। अब देखिए जो बादल हैं, बादल तो एक ही है। एक मज़े की बात क्या है कि बादल जो है, अगर माना जाए कि ये एक बादल है तो बादल एक ही है, लेकिन फिर भी समटाइम क्या होगा कि rain जो है बारिश की शक्ल में समटाइम बरसेगी, समटाइम ऐसा होगा कि Snow होगी यानी कि बर्फ़ की शक्ल में आएगी, समटाइम आप देखेंगे कि वो ज़ाला बारी जो है वो बरसना स्टार्ट हो जाएगी। तो ऐसा क्यों है? तो वो जो Precipitation है उसके ऊपर डिपेंड करता है। यानी जो हमारे पास Precipitation है, हम तो सिर्फ Precipitation, Precipitation जो है वो नॉर्मली किसे कहते हैं कि बारिश का बरसना, लेकिन जो Geography है इसमें ऐसा हरगिज़ नहीं, बल्कि मुख्तलिफ तरह की जो है वो Precipitation होती है और बेसिकली फोर मेजर काइंड्स होती हैं Precipitation की, कि सबसे पहले या तो वो बारिश की शक्ल में बरसेगा, ठीक है, वो या तो rain होगा या Snow होगा या sleet होगा या hail होगा, ठीक है। ये बेसिकली चार हमारे पास टाइप्स हैं बारिश के बरसने की, कि जो ऊपर से जो बादल है जो कंडेंस हो चुका, अब वो कंडेंसेशन तो हो चुकी, लेकिन अब वो नीचे जो है वो ज़मीन के ऊपर जो है उसके ज़मीन के सरफेस के ऊपर जो है वो किस तरह से जो है वो आके बरसता है, ये किसके ऊपर डिपेंड करता है। अब देखिए, अब इसको ज़रा समझते हैं कि कब जो है वो बारिश होगी, कब जो है वो Snow होगी। देखिए बारिश और Snow की कहानी तो बिल्कुल सिंपल है। बारिश कब होगी? बारिश जब होगी या उस इलाके में होती है जिसका जो है वो डिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, और पहाड़ों के ऊपर जो है वो बर्फ़ होगी, ज़ाहिर बात है उनकी जो हाइट है वो ज़्यादा होगी, वहाँ ठंड ज़्यादा होगी, या नॉर्मली जब ठंड होती है तो वहाँ पर बर्फ़ होती है क्योंकि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, तो ज़ाहिर बात है वो कंडेंस होगा और उसके बाद जो बादल नीचे आ रहा है, जो पानी का ड्रॉप नीचे आ रहा है, तो वो ऊपर से पहले से ही जमा हुआ है, तो वो नीचे भी आएगा तो टेम्परेचर से चेंज नहीं कर सकेगा, तो नीचे भी बर्फ की शक्ल में ही बरसेगा। लेकिन अगर गर्मी है तो ऊपर तो कंडेंस हो गया, ठीक है, वो बारिश का कतरा बन गया, तो वो जो बारिश का कतरा बनेगा तो नीचे भी आके बारिश का कतरा ही जो है बारिश की शक्ल में बरसेगा। अब बात आ गई sleet की और hail की कि ये किस कंडीशन में होंगे। तो देखिए ये किस कंडीशन में होंगे कि अब सबसे पहले समझिए कि ये है क्या चीज़। अब यहाँ इस पिक्चर में आप देखिए कि sleet क्या है। नॉर्मली sleet हम किसे कहते हैं कि जो बड़े-बड़े हमें गोले ज़ालाबारी के दिखाई देते हैं, ठीक है, उसको कहा जाता है sleet, जो कि नॉर्मली आपको गर्मियों के मौसम में दिखाई देगी। ये भी गर्मियों के मौसम में दिखाई देगी। इसी तरह से जो hail है वो भी गर्मियों में, लेकिन ये सर्दियों में भी होती है, लेकिन sleet जो है वो हमें गर्मियों में ज़्यादा देखने को मिलेगी। अब दोनों ही एक किस्म की ज़ालाबारी हैं। अब ये ज़ालाबारी किस तरह से है कि देखिए अब होगा ये जब sleet किस शक्ल में बरसेगा, जब गर्मी होगी, ठीक है, अभी गर्मी का अगर मौसम चल रहा है तो ऊपर से जो कंडेंस हुआ बादल, ठीक है, अब जब बादल कंडेंस होगा तो उसने क्या किया जी, उसने कतरा बनाया पानी का। अब जरा समझिएगा, पानी का कतरा बना तो पानी का कतरा बना, लेकिन नीचे का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा ठंडा है, तो जैसे जैसे वो नीचे आएगा तो नीचे, अब ये गर्मी में टेम्परेचर अचानक से ठंडा हुआ कि कहीं से ठंडी हवाएं आई, ऐसा नहीं कि सर्दी का टेम्परेचर ठंडा है। अगर सर्दी का टेम्परेचर ठंडा होता तो फिर तो इसने ऊपर पानी का कतरा बनने के बजाय ऊपर ही बर्फ बननी थी, लेकिन ऊपर का टेम्परेचर नॉर्मल है, ठीक है, वहां पे कंडेंसेशन हुई, पानी का कतरा बना, नीचे जो है वो बहुत ज्यादा ठंडी हवा की साइड से आई और उसमें क्या हुआ कि अचानक से वो जो पानी के कतरे नीचे आना स्टार्ट हुए थे वो आ, आ, आते आते कंडेंस हुए, मजीद जो है वो आके आपस में मिले और मिलके उन्होंने क्या किया जी, कोई भी शेप बना दी, ठीक है, और वो ठंड की वजह से जम गए आते आते और बड़े बड़े जो है वो गोलों की शक्ल में नीचे आके बरसते हैं और सबसे ज़्यादा नुकसान करते हैं। और ख़ास करके जो क्लाइमेट चेंज है, ठीक है, क्लाइमेट चेंज में अब जो है ये हमें सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा कि गर्मी बहुत ज़्यादा है तो अचानक से जो है ठंडी हवा आएगी, तो उससे क्या होगा, जो बादल वगैरह बनेंगे तो वो पानी जब नीचे आएगा तो वो बड़े बड़े जो है वो ज़ालाबारी के जो है वो हमें देखने को मिलेंगे और वो नीचे आके इसी तरह से गिरेंगे, ठीक है। ये किस कंडीशन में है, जब गर्मी जो है वो अचानक से सर्दी में बदल बदल रही है नीचे के एटमॉस्फेयर के ऊपर। इसी तरह से अगर hail की बात करते हैं तो वो क्या है कि ऊपर जो है वो पानी के कतरे हैं, ठीक है, अब पानी के कतरे, ऊपर का टेम्परेचर भी ठंडा है और नीचे गर्मी है और नीचे का टेम्परेचर भी जो है वो ठंडा हो गया थोड़ा सा, लेकिन फिर भी इतना ज्यादा ठंडा नहीं हुआ, तो उसमें जो पानी के कतरे हैं वो क्या होगा जी, वो गोल शेप में बन रहे हैं क्योंकि ठंडे हो रहे हैं, जाहिर बात है, तो गोल सी शेप बनेगी। अब वो गोल सी शेप ऊपर तो थोड़ी बड़ी बनी, लेकिन जैसे जैसे नीचे आएगा फ्रिक्शन उसे मिलेगी तो वो मजीद गोल होता जाएगा, क्योंकि नीचे का टेम्परेचर उसे इतना ज्यादा ठंडा नहीं है कि वो उसे मजीद जमा सके, तो वो उसी कंडीशन उसे लेके आ रहा है और नीचे नीचे आके नीचे जो है वो हल्की हल्की ज़ालाबारी आपको देखने को मिलेगी। अब यहाँ इस पिक्चर में देखिए कि यहाँ पे ये जो आपको दिखाई दे रही है ये है hail, ठीक है, जो कि छोटे छोटे दाने हैं, गोल गोल दाने, जो कि एक नॉर्मल टेम्परेचर में गर्मियों में हो सकते हैं, लेकिन अचानक से जब टेम्परेचर जो है वो बहुत ज़्यादा चेंज हो जाएगा तो यहाँ पे आपको ये बड़े बड़े जो है वो गोले देखने को मिलेंगे और जो मैंने कहा सबसे ज़्यादा नुकसान करते हैं, क्योंकि टेम्परेचर जो है वो चेंज हो गया कि ऊपर से पानी बन के नीचे आए, लेकिन नीचे वो पानी के कतरे इतनी ज़्यादा ठंड थी कि आपस में मिलते गए आते हुए रास्ते में, तो बड़े बड़े जो है वो बेढंगे से गोले आके नीचे लगे, किसी की गाड़ी का शीशा टूटा, किसी के घर का, किसी के सर पे, तो इस तरह से जो है वो होगा। और यहाँ पे इस पिक्चर के अंदर भी आप देखिए प्रोसेस यहाँ पे दिया हुआ है कि ये देखिए rain कैसे हो रही है कि जब टेम्परेचर एक जैसा ही हो रहा है, ठीक है, और ऊपर वो पानी के कतरे बने और नीचे आ गए। इसी तरह से फिर यहाँ पे sleet को आप देख लें कि sleet किस तरह से हो रही है कि टेम्परेचर का यहाँ पे जो ये लेवल है ये यहाँ से चेंज हो रहा है, कि यहाँ से जब चेंज होगा ऊपर से पानी के कतरे आए, लेकिन यहाँ पे क्या बना जी, ये छोटे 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 गोल गोल से क्या हो गया जी, ये यहाँ पे बर्फ बन गई छोटी छोटी सी। इसी तरह से Snow को आप देखें तो वो कंप्लीटली ऊपर से नीचे तक जो है वो ठंड ही है, इसलिए वो जो है वो इसी तरह से आ रही है, Snow फ्लेक्स बना रहे हैं क्योंकि रास्ते में आते हुए वो आपस में चिपक रहे हैं तो उनकी मुख्तलिफ जो है वो डिफरेंट तरह की शेप्स जो हैं वो यहाँ पे बन रही हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या है जी, मौसम या मौसम से मुताल्लिक जो भी हमारे पास था वो हमने इसके अंदर यहाँ पे डिस्कस कर लिया और यहाँ पे इस टॉपिक को क्लोज करते हैं। और फीडबैक के लिए आपके जो है वो कमेंट सेक्शन मौजूद है। Thanks for watching.